हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Anand, senior medical officer, Uttar Pradesh. आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाली हूं दोस्तों, वो बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आपके बच्चों के लिए बहुत फायदेमंद है। आप नोटिस करते होंगे कि आपके बच्चों के साथ learning difficulties आती है। या तो बच्चा याद करता ही नहीं है, करता है तो भूल जाता है, या वो लिखना नहीं चाहता है, लिखता है तो लिखने में मिस्टेक करता है, या एक जगह बैठ के पढ़ता नहीं है। ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जो आप फेस करते हैं, आपका बच्चा फेस करता है, आपकी टीचर्स कंप्लेन करती हैं। यही सोचते मैंने ये आज का वीडियो बनाने का सोचा है दोस्तों। इसमें मैं आपको सीधा कुछ मेडिसिन बताऊंगी जो मेडिसिन इसमें बहुत अच्छा काम करती हैं। और मैं फिर बोलूंगी, ऐसा नहीं है कि आपको लंबे समय तक ये मेडिसिन देनी है। आप इसकी तीन या चार डोज जब यूज कर लेंगे, आपको बच्चे में चेंजेस नजर आने शुरू हो जाएंगे। आप नोटिस करेंगे कि बच्चा आपका पहले से बेटर हो रहा है, उसकी जो लर्निंग पावर है वो अच्छी हो रही है, या उसमें और जो कोई भी difficulties हैं वो ठीक हो रही हैं। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। learning difficulties में दोस्तों जो हमारी सबसे पहली मेडिसिन आती है वो है बराइटा कार्ब। अब बराइटा कार्ब में मेन सिम्टम क्या है? बच्चे को याद करने में बहुत दिक्कत होती है, बच्चे को लिखने में बहुत दिक्कत होती है। इसमें जो मेन चीज है वो ये है कि बच्चा चाहता है कि वो याद कर ले, बच्चा चाहता है वो अच्छा लिखे, पर वो बहुत टाइम देता है उस चीज को, उसके बाद भी वो उसे मेमोराइज नहीं कर पाता है, याद नहीं कर पाता है। जब लिखने बैठता है तो उसको लिख भी नहीं पाता है। उस केस में बराइटा कार्ब बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। बराइटा कार्ब को आप 200 पोटेंसी में देंगे और इसको वीकली देंगे, ऐसा नहीं है कि आपको डेली देना है, हफ्ते में एक बार एक डोज दीजिए। एक डोज का मतलब है थोड़े से पानी में एक ड्रॉप डालकर दीजिए, आपको अपने बच्चे में चेंजेस नजर आएंगे। आपका बच्चा जो है वो बहुत आसानी से चीजें याद कर पाएगा, लिख पाएगा। सिर्फ चार डोज के बाद दोस्तों आपको इफेक्ट दिखना शुरू हो जाएगा। दूसरी जो बहुत अच्छी मेडिसिन है दोस्तों वो है अर्जेंटम नाइट्रिकम। जैसा कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था, अर्जेंटम नाइट्रिकम बहुत नर्वस बच्चा होता है, वो बहुत इंटेलिजेंट होता है, उसको याद भी सब होता है, लेकिन जब वो लिखने जाता है या वाइवा में परफॉर्म करने जाता है या कोई भी स्टेज परफॉर्मेंस देता है तो वो इतना ज्यादा नर्वस हो जाता है कि वो बोल नहीं पाता है। लेकिन जब वो दो या तीन मिनट बोल लेता है उसके बाद उसका कॉन्फिडेंस इतना बूस्टअप हो जाता है कि वो उसको अच्छे से परफॉर्म कर लेता है। इस मेडिसिन की जो मेन चीज है वो ये है कि बच्चा alphabetical mistake बहुत करता है, मात्राओं की गलतियां बहुत करता है। जब आप बच्चे की एग्जाम शीट देखते हैं तो आपको दिखता है कि उसने मात्राओं की बहुत ज्यादा गलती करी है। अगर बच्चे के साथ ऐसा प्रॉब्लम है कि वो मात्राओं की गलतियां कर रहा है और वो नर्वस है और मात्राओं की जो गलतियां कर रहा है दोस्तों, उसके पीछे मेन रीजन है हरिडनेस। वो हर चीज को बहुत जल्दी खत्म करना चाह रहा है, इसलिए वो ऐसी गलतियां कर रहा है।
तो उस बच्चे को आप देंगे अर्जेंटम नाइट्रिकम 200 पोटेंसी में दें, हफ्ते में सिर्फ एक बार दें, चार या छह हफ्ते तक दें, आपको बच्चे में चेंजेस नजर जरूर आएंगे। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों कैल्केरिया कार्ब। कैल्केरिया कार्ब बच्चे को जो बेसिक प्रॉब्लम आती है वो आती है ड्राइंग बनाने में, आर्ट में और मैथमेटिक्स में। जिस भी बच्चे को कैलकुलेशन में प्रॉब्लम हो रहा है या मैथ्स में वो बहुत ज्यादा वीक है, वो कैल्केरिया कार्ब 200 की सिर्फ चार डोजेज ले, हफ्ते में एक बार ले, वो बहुत ज्यादा बेटर हो जाएगा। उसको कैलकुलेशन में प्रॉब्लम जो होती है वो काफी हद तक दोस्तों कम हो जाएगी। कैल्केरिया कार्ब को थोड़ी सी मेमोरी की प्रॉब्लम भी होता है कि उसे मेमोराइज करने में टाइम लगता है। अगर बच्चे को ये दिक्कत है तो वो कैल्केरिया कार्ब ले सकता है। अब जो मेडिसिन है दोस्तों ये बहुत इंटरेस्टिंग मेडिसिन है, ये है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम जो बच्चा होगा वो बहुत इंटेलिजेंट होता है। उसके साथ जो टीचर कंप्लेंट करती है वो ये करती है कि जब बच्चे से मैं क्वेश्चन पूछती हूँ वो एकदम से आंसर देता है और वो गलत होता है, प्रोवाइडेड उसको आंसर आता है। वो सिर्फ इसलिए गलती कर देता है कि उसको पहले आंसर करना है और इसलिए वो आंसर जो होता है बिल्कुल गलत करता है। आंसर उसको वो आता है, वो बच्चा बहुत इंटेलिजेंट होता है। उसको स्टेज फियर बिल्कुल नहीं होता है, वो स्टेज पे बहुत अच्छे से परफॉर्म करता है, वो बहुत अच्छा स्टेज परफॉर्मर होता है। पर उसके साथ एक प्रॉब्लम होती है दोस्तों कि वो जब लिखता है वो अपनी ही राइटिंग को नहीं पढ़ पाएगा। अगर आप उसको बोलेंगे कि अपना बेटा पढ़ के दिखाइए, वो नहीं पढ़ पाएगा। लाइकोपोडियम में ये कुछ एक दो सिम्टम है जो बहुत इंटरेस्टिंग सिम्टम्स हैं। अगर ये आपके बच्चे में प्रॉब्लम है तो आप लाइकोपोडियम 200 की तीन या चार डोज वीकली दें, वो बेटर हो जाएगा। अब जो मेडिसिन है दोस्तों वो है मेडोराइनम। मेडोराइनम मेडिसिन में जो बच्चा होता है जो उसके साथ प्रॉब्लम है वो है वीक मेमोरी की। वो याद करेगा, दो घंटे बाद भूल जाएगा। और जो उसका मेन सिम्टम है वो ये है कि बच्चा होमवर्क करना नहीं चाहता, वो कभी भी होमवर्क करके स्कूल नहीं लेके जाएगा, वो उसको टालता रहेगा। उसको कंसंट्रेशन में प्रॉब्लम होता है। अगर आप उसको पढ़ा रहे हैं तो उसका माइंड कहीं और होता है, या आप जज कर पाएंगे, क्योंकि जब आप उससे क्वेश्चन पूछेंगे वो आपको आंसर नहीं कर पाएगा। अब नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों ऑरम मैट। ऑरम मैट बच्चे का जो मेन सिम्टम है वो ये है, वो आपसे क्वेश्चन बहुत सारे करेगा, बहुत सारे क्वेश्चंस करेगा, लेकिन आंसर एक भी नहीं सुनेगा। वो आंसर सुनने में इंटरेस्टेड ही नहीं होगा, वो सिर्फ क्वेश्चन सुनेगा, उसको आंसर सुनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। जिस बच्चे के साथ ऐसा आप देखते हैं कि प्रॉब्लम है या ऐसी कोई दिक्कत चल रही है, वो ऑरम मैट 200 की सिर्फ तीन डोज ले, तीन हफ्ते तक ले, उसकी ये जो आप देखेंगे प्रॉब्लम है ये धीरे धीरे सॉल्व होती चली जाएगी। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों साइलिशिया।
जो साइलीशिया चाइल्ड होता है, आप उसके माउथ से वर्ड खुद सुनेंगे कि मुझसे नहीं होगा या मैं नहीं कर पा रहा हूं, मैं कर ही नहीं सकता हूं। बच्चा जब ऐसा बोले कि वो कर ही नहीं सकता, वो अपने आप को अंडर एस्टिमेट करे, बल्कि उसको बहुत अच्छे से आता है, वो बहुत इंटेलिजेंट बच्चा है, लेकिन उसने अपने आप को अंडर एस्टिमेट किया हुआ है, उस केस में साइलीशिया दोस्तों बहुत अच्छा काम करती है। साइलीशिया 200 की सिर्फ तीन या चार डोज तीन चार हफ्ते तक दीजिए, आपको दिखेगा कि बच्चे में कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा। अब जो मेडिसिन है दोस्तों वो है ट्यूबरकुलाइनम। ट्यूबरकुलाइनम का जो मेन सिम्टम है वो ये है कि बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है, उसको हर चीज की नॉलेज है, वो अपनी फील्ड के सिवा और फील्ड की भी नॉलेज बहुत अच्छी रखता है, वो रीडिंग राइटिंग सब में बहुत अच्छा है, बट प्रॉब्लम ये है कि वो एक जगह पे बैठता नहीं है। वो कभी इस कमरे से उस कमरे में भागेगा, वो हमेशा मूवमेंट में रहेगा। टीचर कंप्लेंट करेगी बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है पर पूरी क्लास को डिस्टर्ब करता है, पूरी क्लास में हर वक्त वो भागता रहता है। अगर किसी बच्चे के साथ ऐसा प्रॉब्लम है, वो ट्यूबरकुलाइनम 200 की तीन या चार डोज हफ्ते में एक बार ले सकता है। अब जो मेडिसिन है दोस्तों वो है सल्फर। जो सल्फर बेबी होता है वो बहुत इंटेलिजेंट होता है, पर वो एक सब्जेक्ट में बहुत इंटेलिजेंट होता है। आप ये नोटिस करेंगे कि जो बच्चा है वो एक सब्जेक्ट में तो हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लाता है, लेकिन और सब्जेक्ट में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। सल्फर जो बच्चा होगा वो बहुत इंटेलिजेंट होगा, वो बहुत ज्यादा इंक्विजिटिव होगा, वो अपने हर टॉय को, वो हर चीज को खोल के देखेगा कि इसके अंदर ये चीज काम कैसे करती है, कोई चीज चल रही है तो वो कैसे चल रही है। अगर आपका बच्चा ऐसा करता है कि वो हर चीज को खोल के देखना चाहता है, एनालाइज करना चाहता है, बहुत इंटेलिजेंट है और एक सब्जेक्ट में बहुत अच्छा है, तो उस केस में आप सल्फर 200 की चार डोज देंगे, हफ्ते में एक बार देंगे। दोस्तों होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती हैं इन चीजों में। आप ये मत सोचिएगा कि मेडिसिन से क्या बच्चे का माइंड चेंज हो सकता है। आप एक बार देकर देखिए, पंद्रह या बीस दिन तक देकर देखिए, तीन डोज में आपको बच्चे में चेंजेस नजर आएंगे। उसके बाद मेडिसिन को स्टॉप कर दीजिए, एक्स्ट्रा देने की मेडिसिन को कोई जरूरत नहीं होती है। जहां आपको लगता है बच्चा अभी टेन या फिफ्टीन परसेंट बेटर हो गया है, आप मेडिसिन को वहीं स्टॉप कर दीजिए। मेडिसिन, मेडिसिन का एक्शन अपने आप ही धीरे धीरे बढ़ता चला जाता है और बच्चा आपका धीरे धीरे अपने आप ही सेटल हो जाएगा। फिर भी learning difficulty को लेके अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है मेडिसिन को लेके, आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं आपकी कंफ्यूजन दूर जरूर करूंगी। आशा करती हूँ आप मेरी वीडियो से सहमत होंगे। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। धन्यवाद।